हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। अगर आप कर रहे हैं Company Secretary का कोर्स, तो मेरे पास Company Secretary के कोर्स में एक एग्जेम्पशन को लेकर बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी, क्योंकि हमारा जो Company Secretary का कोर्स है उसमें जो एग्जेम्पशन है वो अलग है उनके rules as compare to C A और सी डब्ल्यू ए के जो कोर्स है उसमें, राइट। आप सभी को ये तो पता होता है कि अगर मेरे सिक्सटी मार्क्स से ज़्यादा आ जाए किसी पेपर में तो वो पेपर मुझे नेक्स्ट टर्म में नहीं देना, बट उसको उसकी क्या कंडीशन है, अगर आपको एग्जेम्पशन चाहिए कि नहीं चाहिए, क्या आप चूज़ करेंगे, कैसे आपको एग्जेम्पशन अपनी क्लेम करनी है, कैसे आपको अपनी एग्जेम्पशन एग्जेम्पशन कैंसिल करनी है, कब एग्जेम्पशन को क्लेम करना चाहिए, और क्या कोई और रूल भी है सिक्सटी के अलावा एग्जेम्पशन का। आई सी एस आई के एग्जाम्स के लिए ये सारे रूल समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो कंडीशंस हैं, जो रूल हैं वो अलग हैं as compare to other professional courses. तो आज हम उन्हीं सारे रूल्स की बात करेंगे और बहुत ही डिटेल में, बहुत ही बेसिक तरीके से आपको बताऊंगा मैं। और उसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, एग्जेम्पशन का मतलब होता है कि वो चीज़ आपको नहीं देनी। सी एस कोर्स में एग्जेम्पशन दो तरीके से मिलती है। पहला तो क्या है ना कि on the basis of higher qualification. Let suppose आप सी एस का पेपर सी एस स्टार्ट करना चाहते हैं, सी एस कोर्स, और आपने ऑलरेडी एल एल बी क्लियर की हुई है या फिर आपने C M A cost and management accountant का कोर्स क्लियर किया हुआ है। तो क्योंकि आपने ये दो एग्जाम क्लियर किए हुए हैं, ये दो में से कोई भी एक एग्जाम क्लियर किया हुआ है, तो आपको कुछ पेपर देने से ही एग्जाम्पशन मिल जाती है, ठीक है। तो ये होती है exemption on the basis of higher qualification. तो that means कि जैसे आपको एग्जीक्यूटिव के दो पेपर नहीं देने, प्रोफेशनल के तीन पेपर नहीं देने, ठीक है। तो ये वाली एग्जाम्पशन की मैं ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करूंगा आज। अगर स्टिल आपको कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। दूसरी होती है मार्क्स बेस्ड एग्जाम्पशन। मार्क्स के बेसिस पे आपको उस पेपर को देने से छूट मिलना, राइट। Let suppose, और उसमें दो दो तरीके से मिलती है आपको एग्जाम्पशन ना। दो, दोस्तों को पता ही नहीं है कि दो तरीके से मिलती है। सबको लगता है कि बस साठ से ऊपर ले आया मैं तो नेक्स्ट टर्म में जिसमें साठ से ऊपर है वो वाला पेपर नहीं देना, जबकि ऐसा नहीं है, और भी इसमें कंडीशंस हैं। तो आइए इस वाली एग्जाम्पशन को बहुत अच्छी तरह डिटेल में समझते हैं। देखिए, जो मार्क्स बेस्ड एग्जाम्पशन है उसमें भी दो रूल हैं, ठीक है। या तो आप रूल नंबर वन में एग्जाम्पशन क्लेम कर लीजिए मार्क्स वाली, या रूल नंबर टू में क्लेम कर लीजिए, राइट। दोनों ही रूल आपके लिए अवेलेबल है। रूल नंबर वन ये कहता है कि आप सभी पेपर पे बैठने चाहिए, यानी कि अपने सारे पेपर अटेम्प्ट किए हों। जैसे मानिए मैंने एग्जीक्यूटिव का ग्रुप वन दिया तो ग्रुप वन के मैं चारों पेपर अटेम्प्ट करूंगा। जैसे कि अगर आप एक पेपर में नहीं गए तो आप रूल नंबर वन में क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे। दूसरा, आप सारे चारों पेपर में twenty five percent minimum marks आपके होने चाहिए, पच्चीस नंबर सौ में से तो होने ही चाहिए। अगर ये दो कंडीशन आप सेटिस्फाई करते कि आपके जिन पेपर में साठ या उससे ज़्यादा मार्क्स होंगे तो आपको वो जो जिस पेपर में साठ या उससे ज़्यादा मार्क्स हैं वो पेपर अगले बार जब वो सेम ग्रुप आप देंगे तो आपको वो पेपर नहीं देना। ये है रूल नंबर वन के हिसाब से एग्जाम्पशन।
जैसे मानिए मैं नवंबर दो हज़ार बीस में सी एस एग्जीक्यूटिव का मॉड्यूल नंबर वन दिया मैंने, मैं चारों पेपर में बैठा बट मैं क्लियर नहीं कर पाया वो मॉड्यूल नंबर वन। अब मैं जून दो हज़ार इक्कीस में दोबारा मॉड्यूल नंबर वन दूंगा, बट जब मैंने नवंबर दिसंबर दो हज़ार बीस में जब मॉड्यूल नंबर वन दिया था तो मेरे सारे पेपर में पच्चीस से ऊपर थे मार्क्स और मेरे दो पेपर में साठ से ऊपर थे, यानी एक पेपर में सिक्सटी वन थे, एक में सिक्सटी थे। तो वो जो दो पेपर जिनमें साठ से ऊपर थे वो पेपर मुझे नेक्स्ट अटेम्प्ट में नहीं देने हैं। अब हम बात करते हैं रूल नंबर टू क्या है जिसमें आप एग्जेम्पशन क्लेम कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि रूल नंबर वन में आप नहीं हो पा रहे हो एलिजिबल, आप रूल नंबर टू में जाके देखिए। रूल नंबर टू क्या कहता है कि आप चारों पेपर में बैठे हो, ठीक है, किसी भी एक पेपर में आप फेल हो, मतलब आप चार पेपर में बैठे, मैं सिर्फ अभी मॉड्यूल वन की बात कर रहा हूँ, आप चार पेपर में बैठे और किसी भी सिर्फ एक पेपर में आप फेल हो। फेल का मतलब क्या है कि आपके नंबर चालीस से कम है, भले वो एक नंबर हो, दो नंबर हो, पांच नंबर हो, दस नंबर हो, आपके नंबर चालीस से कम है किसी भी एक पेपर में, राइट। यानी जो बाकी उस ग्रुप के जो बाकी पेपर बच गए उसमें आप पास होने चाहिए, मतलब बाकी पेपर में आपके चालीस से ज़्यादा नंबर होने चाहिए, राइट। तो बाकी के जो तीन पेपर बच गए उन तीनों का आपको करना है टोटल, और आपको देखना है कि वो जो एग्रीगेट है, जैसे तीन पेपर तीन सौ नंबर के होंगे तो आपको ये देखना है जो एग्रीगेट बन रहा है उन तीनों का, क्या वो साठ परसेंट से ज़्यादा बन रहा है। अगर ये दो चीज़ें सेटिस्फाई हो रही है, पहली कि आप एक ही पेपर में फेल हो, एक से ज़्यादा पेपर में फेल ना हो, दूसरी जो बाकी तीन पेपर बच गए उनका एग्रीगेट आप सिक्सटी परसेंट या उससे ज़्यादा बन रहा है, तो आप उन तीनों पेपर हैं वो तीनों ही आपके पेपर एग्जाम्प्ट हो जाएंगे, भले ही इंडिविजुअली किसी पेपर में जैसे फॉर एग्जांपल चालीस आए हैं आपके, बाकी दो पेपर में अस्सी अस्सी आ गए, ठीक है, तो लेकिन क्योंकि आपका साठ परसेंट से ज़्यादा बैठ गया ओवरऑल, तो आप तीनों ही पेपर में एग्जाम्प्ट हो जाएंगे। मतलब नेक्स्ट अटेम्प्ट में आपको सिर्फ वो एक पेपर देना है जिसमें आप फेल थे, जिसमें आप फेल हैं, ठीक है। दोनों रूल तो मैंने आपको बता दिए, लेकिन इसको कैसे मैं एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। और एक ना इंस्टीट्यूट की पी डी एफ भी है जो कि मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पी डी एफ में भी बहुत सारे एग्जाम्पल दिए गए हैं, उस पी डी एफ को सम, सम, पढ़ के ही मैंने समझी है ये चीज़ें। तो अगर आपको स्टिल कोई और क्लियरिटी चाहिए हो तो आप उस पी डी एफ को भी गो थ्रू कर लीजिएगा। अच्छा, अब सवाल ये आता है कि हमें एग्जाम्पशन क्लेम कैसे करनी है, क्या एग्जाम फॉर्म में हमें मेंशन करना है कि हमें एग्जाम्पशन चाहिए? तो इंस्टीट्यूट ऑफ Company Secretary में है क्या, जब आप अपना एग्जाम फॉर्म भरते हैं ना तो वहाँ पे कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं होता जो आपसे पूछता है कि आपको एग्जाम्पशन चाहिए, ऐसा नहीं पूछते। यानी कि वो अगर आप एग्जाम्पशन के लिए क्वालिफाई हैं तो एग्जाम्पशन ऑटोमेटिकली मैप हो जाएगी आपके एग्जाम फॉर्म में, और जो एडमिट कार्ड आपका आएगा उस पेपर के सामने लिखा आएगा कि ये पेपर एग्जाम्स हैं। लेकिन अगर आपको किसी भी रीजन से एग्जाम्पशन नहीं चाहिए, आपको एग्जाम्पशन क्लेम नहीं करनी है, तो आप स्पेसिफिकली उसके लिए अप्लाई करेंगे स्मैश पोर्टल पे जाके कि आपको एग्जाम्पशन नहीं क्लेम करनी है और आप दोबारा बैठना चाहते हैं। अब मैं आपके सामने कुछ प्रैक्टिकल केसेस रखता हूँ जिससे आपको और क्लियरिटी होगी दोनों रूल को समझने के लिए। तीन पेपर हैं, paper number one, paper number two, paper number three एक ग्रुप में। फॉर एग्जांपल पेपर नंबर one में आपके मार्क्स है थर्टी टू, सेकंड में फिफ्टी एट है और पेपर नंबर थ्री में है सिक्सटी थ्री। अगर इस इलस्ट्रेशन के हिसाब से हम देखें तो जो रूल नंबर वन है उसके अकॉर्डिंग तो मुझे सिर्फ पेपर नंबर थ्री में ही एग्जाम्पशन मिलेगी क्योंकि उसमें मेरे सिक्सटी से अबव हैं और बाकी पेपर में ट्वेंटी फाइव से अबव है। लेकिन अगर मैं बात करूँ रूल नंबर टू की, तो अगर आप देखें रूल नंबर टू में तो क्योंकि मैं पेपर नंबर वन में फेल हूँ, चालीस से कम है, तो क्योंकि मैं एक ही पेपर में फेल हूँ तो first condition rule number two की मैंने सेटिस्फाई कर दी।
सेकंड कंडीशन ये है कि जो बचे हुए पेपर है यानी कि पेपर नंबर टू और पेपर नंबर थ्री, उनका मुझे करना है टोटल। मेरे इस केस में fifty eight plus sixty three यानी वन ट्वेंटी वन हो गए और दो सौ नंबर के दो पेपर होंगे, तो मैंने सिक्सटी परसेंट से अबव स्कोर कर लिया है बाकी दो पेपर में। That means कि मैं अब as per rule number two उन दोनों पेपर नंबर टू और पेपर नंबर थ्री दोनों में एग्जेम्पशन क्लेम कर सकता हूँ और अब सिर्फ मुझे पेपर नंबर वन देना है। सेकंड मेरा केस क्या है कि पेपर नंबर वन में मेरे मार्क्स है ट्वेंटी थ्री, सेकंड में है सिक्सटी एट और थर्ड में है सिक्सटी थ्री। अच्छा, इस वाले एग्जांपल में अगर आप देखेंगे तो रूल नंबर वन तो इसमें अप्लाई ही नहीं होगा, क्योंकि रूल नंबर वन अप्लाई होने के लिए आपको सभी पेपर में मिनिमम ट्वेंटी फाइव परसेंट लाने पड़ते हैं और इस वाले केस में क्योंकि आपके ट्वेंटी थ्री मार्क्स आ गए पेपर नंबर वन में तो रूल नंबर वन तो अप्लाई नहीं हुआ, बट रूल नंबर टू में आप एलिजिबल हो। थर्ड केस में हम मानते हैं कि पेपर नंबर वन है उसमें आपके ट्वेंटी सिक्स है, पेपर नंबर टू में sixty five, paper number three में सिक्सटी टू और पेपर नंबर फोर में फिफ्टी। मैं चार पेपर के एग्जाम्पल से अब इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब पेपर नंबर वन में क्योंकि ट्वेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा है तो रूल नंबर वन में आप एलिजिबल हैं और अगर आप रूल वन में जाते हैं तो पेपर नंबर टू और पेपर नंबर थ्री में ही आप एग्जेम्पशन को क्लेम कर पाएंगे क्योंकि उसमें सिक्सटी से ज़्यादा है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, सेकंड कंडीशन चेक करते हैं। अगर मैं सेकंड कंडीशन की बात करूँ तो paper number two three four का मुझे करना है टोटल और उसका टोटल बनेगा one seventy seven which is less than sixty percent. तो यानी कि इसमें मैं रूल टू के हिसाब से एग्जेम्पशन क्लेम नहीं कर पाऊंगा, तो रूल वन के हिसाब से ही मुझे एग्जेम्पशन को क्लेम करना है, यानी दो पेपर में ही एग्जेम्पशन को मैं क्लेम कर सकता हूँ। इसी एग्जाम्पल को हम करते हैं मॉडिफाई। फॉर एग्जाम्पल इसमें आपके पेपर नंबर वन में आते एटीन मार्क्स, टू में sixty five, sixty two two paper number two में आते sixty five, paper number three में सिक्सटी टू और पेपर नंबर फोर में फिफ्टी फाइव। तो अगर हम बात करें फर्स्ट कंडीशन की तो फर्स्ट कंडीशन के हिसाब से तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है क्योंकि आपके ट्वेंटी फाइव परसेंट से कम मार्क्स हो गए पेपर नंबर वन में। अब हम चेक करते हैं सेकंड कंडीशन। सेकंड कंडीशन के लिए हमें paper number two three four का करना होगा टोटल और वो टोटल बैठ रहा है वन एटी से ज्यादा। अब क्योंकि मेरा टोटल बाकी तीन पेपर में सिक्सटी परसेंट से ज्यादा बैठ रहा है तो भले ही मैं एक पेपर में मेरे पच्चीस से कम हो, मैं रूल नंबर टू में एलिजिबल हो गया तीनों पेपर की एग्जेम्पशन को क्लेम करने के लिए, राइट। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैंने कहा था कि एग्जेम्पशन आप कैंसिल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, किसी पेपर में आपको एग्जेम्पशन नहीं चाहिए तो। तो देखिए सेकंड रूल में अगर आप किसी भी पेपर में सेकंड रूल में अगर आप एग्जेम्पशन क्लेम कर रहे हैं तो कभी भी आप जब सेकंड रूल में एग्जेम्पशन क्लेम करेंगे ना तो नेक्स्ट अटेम्प्ट में आपको सिर्फ वो एक ही पेपर देना है जिसमें आप फेल थे। तो सेकंड रूल में अगर आप एग्जेम्पशन क्लेम कर रहे हैं तो आप एग्जेम्पशन को प्रैक्टिकली कैंसिल नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे ही आपने एग्जेम्पशन को कैंसिल किया तो जिस पेपर के आप एग्जेम्पशन क्लेम करोगे फिर वो पेपर आपको नेक्स्ट अटेम्प्ट में देना पड़ेगा और दो पेपर हो जाएंगे। तो बट सेकंड रूल ये कहता है कि सिर्फ आप एक ही पेपर दोगे अगली बारी में और तीन पेपर मैं एग्जाम करवाऊंगा। तो सेकंड वाले रूल में अगर आप फॉल कर रहे हैं तो आप एग्जेम्पशन को कैंसिल नहीं कर सकते, बट अगर आप फर्स्ट वाले रूल में फॉल कर रहे हैं तो आप एग्जेम्पशन को कैंसिल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी आप पी डी एफ को रेफर करेंगे तो उसमें लिखी गई है कि किस कैसे आप एग्जेम्पशन को कैंसिल कर सकते हैं और कब नहीं कर सकते। तो इस तरह का मेरा रूल था।
देखिए बेसिकली दो रूल हैं, मैं अगर कंक्लूजन समराइज करूं तो रूल नंबर वन में ट्वेंटी फाइव परसेंट वाली कंडीशन देखनी है और अगर आप और सिक्सटी परसेंट वाली कंडीशन देखनी है। रूल नंबर टू में आपको ये देखना है कि आप एक ही पेपर में फेल हो और बाकी पेपर में सिक्सटी परसेंट से अबव। सिंपल केस ये है। और कैंसिलेशन रूल नंबर टू में तो नहीं कर सकते, वन में आप कर लीजिए, करना है तो आपको। और अगर आप रूल नंबर वन के हिसाब से एग्जेम्पशन क्लेम कर रहे हैं तो नेक्स्ट अटेम्प्ट में आपको फोर्टी परसेंट इंडिविजुअली और फिफ्टी परसेंट ओवरऑल वाला क्राइटेरिया जो है वो फुलफिल करना पड़ेगा। दोस्तों मैंने काफ़ी हद तक आपको समझाने की कोशिश की है, आप एक बार पीडीएफ को ज़रूर रेफर कीजिएगा। अगर आपको लगता है कुछ कॉम्प्लिकेटेड हो गया या कोई क्वेरी है तो आप मुझे ना एग्जाम्पल दे दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, I will definitely reply और मैं आपको जितना मेरे से हो सकेगा उतना मैं क्लियर करने की और कोशिश करूंगा अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो। बट एक बात याद रखना, अगर आप एलिजिबल हैं तो वो एग्जेम्पशन अपनी आप पेपर में मार्क हो जाएगी और आपको अगर कैंसिल करनी है तो वो स्मैश पोर्टल पर जाके आप कैंसिल कर सकते हैं। I hope कि आपको सारे दोनों रूल क्लियर हो गए हों, but still if you have any doubt then please let me know, and if you want to have some more videos on some specific.